आज हम लोग एक question करेंगे जो की question ये वाला है 64th number question है एक book में simplify करना होता है बस basically under root 24.8 plus under root 54 upon 9 को simplify बस करना है तो इसको आज हम देखेंगे पूरी तरह से कैसे करते हैं इसको solve ठीक है आईए बसको आगे देखने हैं class 9 का बहुत अच्छा question है radicals ये certs के question तो अब 24 जिसे upon 8 plus under root 54 upon 9 ठीक है अब आपको दिख रहा हो गई 24 जो होता है 24 जो होता है under root 24 इसको मैं अगर लिखूं कि under root 6 into 4 तो को जलत बात नहीं होगे अब 54 को अगर लिख दूँ मैं कि 54 is equal to under root 6 into 9 तो भी कोई दिक्कर की बात नहीं होगी ओक्या हम लिख देते हैं इसको देखिए इस क्याकर solve करने के बात कि under root 6 into 4 upon 8 plus under root 6 into 9 divided by 9 ठीक है अब आप देखिए ये into है मलब individual भी इसके under root होंगे कि under root 6 into under root 4 divided by 8 plus under root 6 into under root 9 divided by 9 अब आप जानते होंगे under root 4 की value जो होती है वो 2 होती है तो answer जो यहाँ आप आ सकता है वो है 2 under root 6 divided by 8 plus under root 9 की value होती है 3 3 under root 6 divided by 9 यहाँ से 2 जो कट जाएगा इससे काट लेगा 4 times में और यह जो है इससे 3 times में कट जाएगा तो इसके बात जो एक answer मनेगा वो है under root 6 divided by 4 plus under root 6 divided by 3 उसके पर अगर LCM लेंगे तो LCM से direct solve हो जाएगा यहाँ पर LCM आएगा 12 और यहाँ पर 4 का इससे divide उससे उपर multiply तो हो जाएगा 3 under root 6 plus यह हो जाएगा 4 under root 6 तो 3 under root 6 तो total हो जाएगा 7 under root 6 divided by 12 यही है इसका answer ऐसे question और जो under root के बेस्ट है उससे पहले अपनको under root जो है वो सीखना पड़ेगा अच्छे जी के अंडरूट कैसे solve करते तो इसके लिए मैंने एक exercise बना दिया है उसको आपको फटा-फट solve कर लेना है यह है इसमें total 42 questions है इसको आपको under root सीख जाएगे कैसे under root को बहार निकालते कैसे solve करते हैं इससे आपको और फाइदा होगा